अस्सलाम वालेकुम, welcome back to my channel. कैसे हैं आप सब? उम्मीद करती हूँ कि सब बिल्कुल ठीक होंगे और खैरियत से होंगे। तो जी जो मुझे नहीं जानते उनके लिए बता देती हूँ, मेरा नाम है आयशा। मैं हेल्थ केयर और ब्यूटी से रिलेटेड वीडियोस बनाती हूँ, मेकअप ट्यूटोरियल्स बनाती हूँ और साथ में प्रोडक्ट पे रिव्यूज़ देती हूँ। तो जो आज की video है वो Instagram से Online shopping के बारे में है कि आप Instagram से shopping किस तरह से कर सकते हैं। ये उन लड़कियों के लिए वीडियो जो है वो काफ़ी हेल्पफुल होगी जो Instagram से shopping करना चाहती हैं, जिनको नहीं पता कि उन्होंने कहाँ से बाय करना है, कैसे बाय करना है और अगर वो बाय करेंगी तो उनका एक्सपीरियंस कैसा रहेगा। तो सारी चीज़ें बताऊंगी, डिलीवरी चार्जेस मुझे कितने पड़े, स्टाफ कैसा निकला, मैंने कपड़े बाय किए हैं तो वो कपड़े आपको दिखाऊंगी मैं कि आप, और साथ में बताऊंगी कि एक्सपीरियंस कैसा रहा, आपको बाय करना चाहिए या नहीं बाय करना चाहिए। अदरवाइज़ मैंने Instagram से बहुत shopping की है, लेकिन मैंने ब्रांडेड शॉप से shopping करती रही हूँ, तो मेरा एक्सपीरियंस कुछ के साथ बहुत अच्छा रहा है, एक दो के साथ काफ़ी बुरा भी रहा है। लेकिन ये जो है ये मैंने लोकल जो पेज है वहाँ से बाय किया है, तो लोकल पेज की कहानी आज मैं आपको सुनाऊंगी अपनी ज़ुबानी, <laughs> वो भी इस video में। तो video को लास्ट तक देखिएगा, स्किप मत करिएगा। और यहाँ पे एक और बात बोलूँ कि जो लोग मुझे सपोर्ट करते हैं और मेरे YouTube family members हैं तो thank you so much. लेकिन आप लोग अक्सर इस तरह करते हैं कि मुझे सपोर्ट करने के लिए जस्ट मेरे चैनल पे आते हैं, थोड़ा सा उसको देख के एक कमेंट करते हैं और चले जाते हैं। तो प्लीज़ इस तरह ना किया करें, इससे मेरे video की रैंकिंग ख़राब होती है। ऑलमोस्ट थोड़ी सी, ज़्यादा ना सही तो आधी देख लिया करें। मुझे पता होता है बाज़ औक़ात आप लोगों को इंटरेस्ट नहीं होता इस video में, तो ज़्यादा नहीं तो हाफ चला दिया करें उसको। और video अगर थोड़ी अच्छी लग जाए तो प्लीज़ उसको लाइक करना मत भूलिएगा। और अगर आप मेरे चैनल पे फर्स्ट टाइम आए हैं तो सब्सक्राइब कर दें और बेल को ऑन करिएगा ऑल वाले ऑप्शन पे, ताकि नेक्स्ट आने वाली वीडियोस भी आपको मेरी मिल सके। तो स्टार्ट करती हूँ जी मैं आपको दिखाना कि मैंने क्या बाय की है, कहाँ से बाय किया है, सारी डिटेल आपके साथ शेयर करती हूँ। तो जी मैंने बाय किए हैं दो सूट। ये मुझे रिसीव हुआ है जी, ये पार्सल है, ये पूरा ये पार्सल मुझे रिसीव हुआ है, ठीक है। इसमें दोनों सूट मुझे रिसीव हुए हैं। एक ही जो है वो पेज से मैंने दोनों सूट ऑर्डर किए थे, मुझे दोनों पसंद आ गए थे तो मैंने दोनों ऑर्डर कर लिए। तो मैं आपको भी दिखाती हूँ। अच्छा, डिलीवरी की सबसे पहले बात करें तो ये डिलीवरी बहुत लेट थी, इंतहा किस्म की लेट थी। <laughs> लाइक मैं भूल गई थी कि मैंने ये ऑर्डर भी किए हुए हैं या नहीं किए हुए हैं। सबसे पहले ये ऑर्डर किया था, सबसे लेट ये रिसीव हुआ है, तो काफ़ी सुस्त डिलीवरी है इनकी, ठीक है। तो ये बात मैं सबसे पहले आपको इसलिए बता रही हूँ कि अगर आपने कोई सूट बाय करना है, लाइक आपको वो आ, सिलवाना है लाइक नेक्स्ट मंथ में, तो आप एक मंथ पहले ही ऑर्डर कर दें। मैं तो यही मशवरा दूंगी, क्योंकि दो तीन हफ्ते तो मुझे तो याद ही नहीं रहा कि मैंने <laughs> ये ऑर्डर भी किया हुआ है या नहीं किया हुआ। तो डिलीवरी के मामले में काफ़ी सुस्त हैं। बाकी इनकी जो डिलीवरी थी वो कितनी थी और प्राइसेस क्या है वो भी मैं आपको बताती हूँ। अच्छा, तो ये टोटल मुझे बिल जो पड़ा है वो सिक्स थाउजेंड थ्री हंड्रेड जो है वो मुझे टोटल अमाउंट पड़ी है with delivery charges. Delivery charges के जो थे वो टू फिफ्टी थे, ठीक है, अढ़ाई सौ इसके डिलीवरी चार्जेस थे और टोटल दोनों सूट मिला के छः हज़ार तीन सौ के मुझे दो सूट मिले हैं। अब सूट कौन कौन से हैं वो दिखाती हूँ मैं आपको और उनका मटेरियल कैसा है वो भी आपको शो करवाती हूँ। तो एक मैंने जो है वो ये सूट बाई किया है, ठीक है। ये चिकन करी टाइप सूट है, लोन का है, लेकिन चिकन बनी हुई है और ये सारा इसके ऊपर डिज़ाइन है। ये खोल के भी दिखाऊंगी कि कितने पीसीज हैं, क्या है क्या नहीं है, स्टफ़ कैसा है। लेकिन ये ऊपर से मैं इसका दिखा रही हूँ पिक्चर के ये इस तरह का सूट है, ठीक है। एक ये मैंने बाय किया, वाइट एंड मिक्स कलर है, पिंक कलर बोल सकते हैं, रेड कलर बोल सकते हैं। दूसरा मैंने ये ब्लैक वाला जो है ये बाय किया है, ठीक है। रेड दुपट्टा है, ब्लैक शर्ट है, ब्लैक ट्राउज़र है और इसके ऊपर ये जो है वो एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। तो ये दो सूट मैंने बाय किए हैं। अब मैं आपको इनको खोल के दिखाती हूँ। अच्छा, तो अगर बार्गेनिंग की बात करें कि आप कितना बार्गेनिंग की है मैंने, तो मैंने उनसे बोला था कि आप मुझे थोड़ा सा लेस कर दें <laughs> तो उन्होंने बोला कि नहीं, मतलब फ़िक्स प्राइस है तो लेस नहीं हो सकता। तो ये लेस बिल्कुल भी नहीं करते हैं, ठीक है। मैं पहले बता रही हूँ, पेजेस वाले लेस बिल्कुल भी नहीं करते हैं। तो जितनी उन्होंने प्राइस बताई भी होगी उतनी ही प्राइस होगी। कुछ लड़कियां कहती हैं कि लेस होता है, लेकिन मुझे आज तक किसी ने लेस नहीं किया। मे भी मुझे बार्गेनिंग करना ठीक से आता नहीं है क्योंकि मैंने कभी की नहीं है। तो आप लोग वैसे जब बाय करते हैं तो एक दफ़ा ट्राई ज़रूर मारा करें, मे बी कोई आपको लेस कर दे। अच्छा, तो सबसे पहले जो है वो मैं आपको ब्लैक वाला ड्रेस दिखा देती हूँ। इसकी प्राइस जो है वो टू थाउज़ेंड सिक्स हंड्रेड है, छब्बीस सौ का ये सूट है। ब्लैक कलर का है, ठीक है, लोन का सूट है। ये इसका कैटलॉग है, ठीक है। पिक्चर आप देखते हैं कि सूट इस पिक्चर जैसा है या नहीं है। तो सबसे पहले ये इसका दुपट्टा है, क्रिंकल शिफून का दुपट्टा है और ये मैं आपको सिंगल पीस करके भी दिखा रही हूँ ताकि आपको नज़र आ सके कि इसकी क्रिंकल जो है वो काफ़ी अच्छी थी, ठीक है। दुपट्टे जो थे वो दोनों बहुत अच्छे थे, दोनों सूट्स के, वो भी आगे दूसरे का भी शो करवाऊंगी। अच्छा जी, तो इसके साथ ये जो है टसल्स मिले हैं, ये दुपट्टे के लिए हैं और दुपट्टे पे लगे हुए थे तो उन्होंने साथ में मुझे ये भेजे हैं। ये काफ़ी खूबसूरत टसल हैं जैसे कि आप देख रहे हैं। और नेक्स्ट मैं आपको दिखा रही हूँ, ये है जी इसका ट्राउज़र, शलवार जो भी आप स्टिच करवाना चाहें, ठीक है। इसका कपड़ा कुछ ख़ास नहीं था, ये मैं आपको शो करवा दी, काफ़ी पतला कपड़ा है इसका। तो मैं देखूँगी कि सिलवा सकती हूँ या नहीं, या इसके साथ कुछ और ले लूँगी। उसके अलावा ये इसके पैचेस हैं, इनके ऊपर एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है, ठीक है। धागे का वर्क हुआ हुआ है, थोड़ा सा कहीं कहीं पे जो है ना वो तिल्ले का वर्क भी है। तो मैं आपको थोड़ा सा करीब करके दिखाती हूँ। ये अभी मैं इसकी लेंथ दिखा रही हूँ कि कितना है, ठीक है। ये आगे और पीछे वाले घेर पे आएगा, डबल किया हुआ है अभी मैंने। और ये मैं आपको क्लोज़ करके दिखा रही हूँ ताकि आपको अच्छे से इसकी जो एम्ब्रॉयडरी है, धागा वर्क है, वो अच्छे से क्लियर नज़र आ सके।
अच्छा, इसमें जो है ना, ये वीडियो पे इसके कलर्स बहुत खूबसूरत लग रहे हैं, ठीक है, मुझे भी इसी तरह लगे थे, लेकिन जब मैंने बाई किया रियल लाइफ में इतना ये कलर जो है वो ब्राइट नहीं है, ये मैं पहले बता रही हूँ आपको, ब्राइट कलर नहीं है। अच्छा, ये अब जो नेक्स्ट पैच मैं आपको दिखा रही हूँ ये बाजू के लिए है, ठीक है, दोनों बाजू के लिए ये पैच दिया हुआ है और घेर के लिए दिया हुआ है। इतना आपका बाजू बन सकता है, फोल्ड करने के बाद इतना खुला आपका बाजू बनेगा, जो कि एक नॉर्मल साइज़ होता है स्लीव्स का। अब मैं आपको शर्ट पीस दिखा देती हूँ, ठीक है। शर्ट पीस पीछे से बिल्कुल प्लेन है, आगे से उसकी एम्ब्रॉयडरी हुई हुई है। जस्ट ये एक बेल टाइप जो है ना, मतलब एक बेल सा बना हुआ है एम्ब्रॉयडरी का, और इसका जो है वो सेम जो पैचेस पे एम्ब्रॉयडरी थी वही सेम एम्ब्रॉयडरी जो है डिज़ाइन वो इस पे हुई हुई है। आ, ये मैं आपको करीब से दिखा रही हूँ ताकि आप लोगों को अच्छे से जो है वो सारी चीज़ समझ आ सके। इसका वर्क धागे का काफ़ी अच्छा हुआ हुआ है, ठीक है, लेकिन जितने कलर ब्राइट इसमें नज़र आ रहे हैं पिक्चर में, इतने वो लाइव हकीकत में देखने में इतने ब्राइट कलर नहीं थे, ठीक है। तो ये चीज़ आप माइंड में रखिएगा क्योंकि देखने में ये बहुत ब्राइट नज़र आ रहा है, खूबसूरत वीडियो में आ रहा है। तो जब मैंने पिक्चर देखी थी तो मुझे भी सेम ऐसा ही नज़र आया था। अच्छा, इस शर्ट की जो लेंथ है वो छोटी है, आ, ये चीज़ मैं बता दूं, अगर आप थोड़ी लॉन्ग शर्ट पहनना चाहती हैं तो ये जो आपके घुटने हैं उनसे ऊपर आएगी, मतलब इतनी छोटी शर्ट है ये। तो जो है ना वो आपने इस चीज़ का ध्यान रखना, जो लोग शॉर्ट शर्ट नहीं पहनते तो ये फिर उनके लिए नहीं है। बाकी जो है वो नेक्स्ट सूट जो है वो तीन हज़ार चार सौ पचास रुपये का था, ठीक है। और ये वाइट कलर में है, साथ पिंक एंड रेड कलर ये मिक्स है, जिसके ये फ्लावर्स वगैरह ऊपर बने हुए हैं। अच्छा, ये जो फूल वाला एरिया है ना ये प्रिंटेड है, ठीक है, ये एम्ब्रॉयडरी वगैरह नहीं है, ये प्रिंटेड कपड़ा है। ये मैं आपको दिखा रही हूँ। इसका जो आगे फ्रंट आएगा ना घेर इसका, वो इस तरह से आएगा, और साथ में पैचेस जो हैं वो ऑलरेडी इसके साथ अटैच हुए हुए हैं। नीचे इस तरह से वो थोड़ा सा सुराखों वाला जो कपड़ा होता है लेस टाइप वो है, उसके ऊपर प्रिंटेड है। अच्छा सॉरी, ये दुपट्टा है, ठीक है, नेट का दुपट्टा है, ये पतली सी नेट है। अच्छा, दुपट्टा बहुत अच्छी क्वालिटी का है, इनकी जो नेट यूज़ हुई हुई है दुपट्टे पे वो काफ़ी सॉफ्ट नेट यूज़ हुई हुई है, ऐसा नहीं है कि वो अकड़ी हुई सी नेट होती है, उठी उठी सी, वैसा नहीं है। इसके साइड पे ये बॉर्डर्स बने हुए थे और आगे लेस लगी हुई है जो कि आपके सर के ऊपर आएगी, ठीक है। पल्लू इसके काफ़ी हैवी एम्ब्रॉयडर्ड हो, एम्ब्रॉयडर्ड नहीं मतलब थोड़ा सा जो मैंने आपको शो करवाया उसी तरह। अच्छा, सेम जैसे पल्लू है दुपट्टे की, वही सेम जो है आगे आपके स्लीव्स के आ रहा है, जो भी मैं आपको शो करवा रही हूँ। ये स्लीव्स पे और दुपट्टे के पल्लू पे और कमीज़ के दामन जो आगे होता है घेर, उस पे ये बिल्कुल सेम चीज़ है। नीचे ये डॉट वाली लेस आ रही है, ऊपर इसके ये प्रिंटेड फूलों वाला आ रहा है, ठीक है। तो ये बिल्कुल सेम टू सेम स्लीव्स पे आएगा। अच्छा, बाजू आपके इतने खुले बनेंगे।
इसके बाजू भी थोड़ा सा कपड़ा ज़्यादा है, मतलब खुला बाजू बन सकता है ब्लैक की निस्बत। और इसकी जो शर्ट है उसकी लेंथ जो है वो नॉर्मल साइज़ है, लाइक जो लोग नॉर्मल साइज़ लेंथ पहनते हैं, बहुत लॉन्ग शर्ट नहीं पहनते, बहुत शॉर्ट नहीं पहनते, तो एक नॉर्मल साइज़ जो शर्ट है वो इजीली जो है वो इसमें स्टिच हो जाएगी। ये शर्ट है जी, ऊपर जो है वो गले वाली साइड जो है वो प्रिंटेड है इस तरह से, जो आप देख रहे हैं फ्लावर वाला हिस्सा, उसके अंदर ये लेस का काम हुआ हुआ है। नीचे इसके जो है ना वो ये दामन के थोड़ा सा ऊपर ये आ जाएगा, ठीक है। ये वाला प्रिंट जो है डॉट्स वाला एरिया है, उसके नीचे फिर ये वाला बॉर्डर आ रहा है। इसके नीचे आपको जो है ना वो कुछ यूज़ करना पड़ेगा, जो भी आप नीचे यूज़ करना चाहते हैं, कैमिसोल या कुछ भी शर्ट वगैरह कुछ भी आप यूज़ करते हैं तो वो आपको यूज़ करनी पड़ेगी। अच्छा, इसके साथ जो है ना वो नीचे उन्होंने मतलब अटैच करने के लिए कोई शमीज़ का कपड़ा या कुछ इस तरह से वो नहीं दिया इन्होंने, वो सेपरेट आपको बाय करना पड़ेगा, ठीक है। ये आपको मैं करीब से दिखा रही हूँ। अच्छा, ये वाला जो सूट था ना, ये इसके कलर जैसे मैं आपको वीडियो में नज़र आ रहे हैं ना, तो बिल्कुल सेम टू सेम ऐसे ही कलर, ब्राइट खूबसूरत से कलर आपको जो है ना वो मिलेंगे, लाइव भी ऐसे ही नज़र आ रहे हैं। लेकिन अच्छा, ये बैक मैं आपको दिखा रही हूँ, पीछे से बैक इसकी सिंपल है, लेकिन ये उसका दामन है, ठीक है।
अच्छा, जिनसे मैंने ये बाय किए हैं उनका पेज का लिंक जो है वो मैं डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूंगी। अगर आप में से कोई बाय करना चाहता है तो वो उस पेज पे जाके बाय कर सकता है, ठीक है। उनके पास और भी काफ़ी सारी वैरायटी थी। अगर लास्ट में मैं अपना बताऊं कि मेरा पॉइंट ऑफ व्यू क्या है इसके बारे में, तो मैं ये बोलूँगी कि प्राइस के हिसाब से जो वाइट वाला सूट है और ये जो मतलब दोनों ही सूट प्राइस के हिसाब से अच्छे नहीं है। ओवरऑल अगर आप देखें कि अगर ये थोड़े लेस होते तो ज़्यादा अच्छे होते, क्योंकि स्टफ़ के लिहाज से प्राइस काफ़ी ज़्यादा है। लाइक इनका स्टफ़ बहुत कोई आला किस्म का नहीं है जितनी प्राइस इनकी आला किस्म की है, तो प्राइस के हिसाब से थोड़ा सा एक्सपेंसिव है। लेकिन ओवरऑल देखा जाए तो बाकी चीज़ों के हिसाब से ये अच्छा है। इसकी काफ़ी शोशा बनी हुई है, ठीक है, पहन के काफ़ी अच्छा सा और मॉडर्न और काफ़ी ब्रांडेड टाइप लुक लगता है, तो उसके हिसाब से ठीक है प्राइस। बाकी प्लस पॉइंट ये है कि उसके जो वाइट वाला है उसका दुपट्टा बहुत खूबसूरत है और साथ में रेडी हुआ हुआ है। अदरवाइज़ हमें वो टेलर को रेडी करवाने के लिए और पैचेस लगवाने के सेपरेट हमें पैसे देने पड़ते हैं, तो ये हमारे पैसे यहाँ से बच गए। तो इस लिहाज से जो है जो अफोर्ड कर सकते हैं उनके लिए ठीक है, जो अफोर्ड नहीं कर सकते तो उनको मैं बोलूँगी कि आप लोग जो है वो ना बाय करें, क्योंकि ये फिर आपको काफ़ी महंगा पड़ जाएगा और पता नहीं कब तक चलेगा। तो जो अफोर्ड कर सकते हैं तो उनके लिए ठीक है, एक दो दफ़ा पहने तो पैसे पूरे हो जाएंगे आप लोगों के, तो आप लोग बाय कर सकते हैं। तो जी ये थी मेरी शॉपिंग, ये था मेरा एक्सपीरियंस। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक कर दें और अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब कर दें। तो मिलेंगे जी नेक्स्ट वीडियो में। अपना ख्याल रखिएगा, अपनी दुआ में मुझे भी याद रखिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।